नमस्कार दोस्तों मैं योगेश गैजिट्स इन टिकना ओल जी में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों यहाँ पे आप देखने है टेक अपडेट नमबर 11 और मैं आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इंट्रेस्टिंग अपडेट लेके आ हूँ कुछ हैं यहाँ पे सैंसेंग के स्मार्ट फोन को लेके कुछ आप शाउमी की तरप से हैं कुछ LG की तरप से हैं कुछ Apple की तरप से हैं तो आप आगे देखते हो मेरे साथ में इस वीडियो को और आपने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हैं काफी सारा ये काम करता है दोस्तों, यहाँ पर मतलब आपको radio service enable मिलती है, इसके साथ में, radio day की दिन ये सारी चीज़ें possible हो पाई हैं, और यहाँ पर आपको 350 radio stations आपको सुनने को मिलेंगे, जिसमें से 17 live stations होंगे, और 14 languages को ये Amazon Alexa support करेगा, काफी अच्छी बात है कि आपको updates मि की तरब से, biometric system पर काम कर रहा है, जो की car के लिए enable होगा दोस्तों, यहाँ पर जितनी भी cars होंगी आने वाले time में, हो सकता है कि उन पर आपको ये feature देखने को मिल जाए, तो मतलब इस feature में क्या होगी, आपके face ID की मदद से, या फिर fingerprint की मदद से, आपकी car lock और unlock होगी, या फिर अपने face को detect करेंगे, उसके बाद में हमारी car unlock होगी, या फिर lock हो जाएगी, काफी अच्छा feature है, Apple इस पर काम कर रहा है दोस्तों, अगला जो update है, Xiaomi के foldable smartphone को लेके है, कुछ टाइम पहले एक video सामने आई थी, जहाँ पर Xiaomi के CEO है, वो अपने हाथ पर रखके foldable smartphone को च flex, तो दोनों ही smartphone का design होला कि काफी अच्छा है, और यहाँ पर Xiaomi मुझे रखता कि बहुत ही जल्दी foldable smartphone को launch कर देगा, यहाँ पर बहुत अलबर companies launch करने की तयारी कर रही है foldable smartphone को, तो ऐसे मैं यहाँ पर Xiaomi भी कर सकता है, अपने foldable smartphone बहुत ही जल्दी launch, अगला update यहाँ पर Apple क जल्दी एक paid news service लाने वाला है, जो की बताया जा रहा है कि 25th March को announce हो सकती है दोस्तों, इस service में आपको लगबग $10 में monthly plan मिलेगा, जिसमें Apple ने क्या कर रहा है, publisher के साथ में यहाँ पर contact किया है, और आपको जितनी भी global news है, वो आपको एक ही platform पर यहाँ पर देखने को मिल दोस्तों, अगला update भी Apple की तरब से ही है, Apple iPad Pro 2018 के जो दोनों ही variant है, 11 inch और 12.9 inches, इनका अन्तुतु स्कोर भी काफी ज़्यादा आ रहा है दोस्तों, 5,62,000 और 5,53,000 है इनका अन्तुतु स्कोर जो की काफी fast है, और बताया जा रहे कि Apple की सबसे fast devices यह है, और मतलब यहाँ पर जो चिप यूज हो रही है, A12X Bionic चिप यह है, और काफी fast यह चिप है, मतलब सबसे ज़्यादा अन्तुतु स्कोर आ रहा है, आपको मालूम है कि जो iPhone XS और XS Max है, उनका 3,64,000 के आसपस अन्तुतु स्कोर आता है, लेकिन यह tablet जो है, यह काफी fast है, जिनका अन्तुतु स् जर सकते हो, तो यहाँ पर पबजी वाले काफी update आपको दे रहे हैं, और देखते हैं कि future में और कौन-कौन से update आपको मिलते हैं, PUBG Game में दोस्तों, क्या आप खेलते हो PUBG Game, जरू नीचे comment में लिखना इसके बारे में, अगला जो update है, Samsung के दो नए upcoming smartphone को लेके है, दोनोई smartphone A series क फोन है, Samsung Galaxy A20 और Samsung Galaxy A50 फोन है दोस्तों, यहाँ पर जो A20 है, वो थोड़ा सा basic feature के साथ में आता है, लेकिन जो Samsung Galaxy A50 है, उस में थोड़ा सा आपको feature अच्छे मिलते हैं, यहाँ पर Geekbench पे दोनोई smartphone लिस्ट होए हैं, और इनके कुछ feature सामने आई हैं दोस्तों, लीक के basis पे स 64GB internet storage और 128GB internet storage के साथ में आएगा, और इसके जो back camera हैं वो triple camera setup के साथ में आएगा, जिसमें से जो main sensor है 24MP का होने वाला है, तो अभी सारी चीज़ें यहाँ पे leak के basis पे, कोई image यहाँ पे सामने नहीं आई है, अभी केवल Geekbench Base की listing हुई है, देखते हैं कि यह realistic है, आता है यह फोन तो हमको पता चल पाएगा बाद में दोस्तों, अगला जो update है, वो final update है, यहाँ पे LG की तरब से, और काफी time से यह phone leak में चल रहा है दोस्तों, LG G8 ThinkQ यह smartphone है, और इसकी एक और image यहाँ पे leak के basis पे सामने आई है, बताय जारी कि यही इसका confirm design है, लेकिन यहाँ पे 24 को ह पता चल पाएगा कि confirm design है या फिर सारी चीजें leak के basis पे हैं, इसमें आपको मतलब जो design है, नीचे की side यहाँ पे 3.5 headphone jack भी आपको दिख रहा है, USB type C दिख रहा है, speaker grill नीचे की side में दिख रही है, उपर पे बड़ी सी notch दिख रही है, और साथ में back side में इसके triple rear camera दिख रहा और 6GB RAM और 128GB internal storage के साथ में ये phone आएगा, snapdragon 855 chip मिलेगी, flagship grade का processor होने वाला है, flagship grade का ही इसका price होने वाला है, देखते हैं कि इंडियन market में कब ये smartphone आता है दोस्तों, वैसे तो LG काफी late late में इंडियन market में phone को launch करता है, लेकिन अगर pricing अच्छी रही, सारी चीजें अच्छी और जल्दी इसको launch कर दिया, तो हो सकता है कि popular भी हो जाए इंडियन market में, तो यहाँ पे दोस्तों, almost मैंने सारी tech updates cover कर दिये हैं, जो कि important यहाँ पे मुझे लगी है, आप जरू नीचे comment में बताने कि कौन सी tech update आज की आपको सबसे बढ़िया लगी, और दोस्तों कैसी लग वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और बैल आइकन को दबाना तो बिलकुल भी मत भूलिए, मैं इस तरह की वीडियो ले के आता रहता हूँ, थैंकी दोस्तों, थैंकी सो मच पर वाचिंग